तो जो मकराज के जातक हैं आज आपको अपने अंतरात्मा की आवाज को सुन करके काम करना चाहिए आज आपके पदोन्यति का योग बन रहा है आपका मान सम्मान मिलेगा और अगर आप लेखन कारे में कारे कर रहे हैं अगर आपके अभुरूची एलेखनकारे में तुस्साज आपको लाव मिलेगा पत्नी साज आपको बैचारिक मतभेद हो सकते हैं तो थोड़ा बात विबात करने से बचने की जरूरत है और आज आपको अत्यधिक खर्च करने से थोड़ा मन आपका चिंतित हो सकता है और आप के छठे भाव में मिथून का चंद्रमा है तो आज आपको लगेगा कि अकारण चिंता अकारण तनाव और जैसे मौसम चेंज होगा सर्दी जुकाम एलर्जी हो सकते तबने हेल्थ को लेकर थोड़ा कॉंसर्स रहने की जुरुरत है और आज आपको सौधानी क्या बरतनी है अपनी अग्रजों की बात मानें अग्रजों की सलाले आपके लिए अच्छा रहेगा और आज आपको उपाय क्या करना है उपाय ये करना है कि आप घर से घर में पार्थी बनाकर भूले नात का और उनके शीव परिवार का जला भिशेक करें आपके लिए अच्छा रहेगा सुबंकतीन है, सुबरंग ग्रे है, लग मीट साथ है, हरे कृष्ण